कॉंग्रिस के राशनीता और सांसात राहुल गांदी की भारत जोड़ो यात्रा के संबन में डॉक्टर बाबा भीम राफ अम्बेटर के जन्म इस्थली और सभास्तल का दौरा का निरिक्शन किया गया इस अफसर पर राहुल गांदी जी के सलाकार केवी बीजू के आर राजू स्थीपी मित्तल ने कॉंग्रस अध्यक्ष सदा शिव यादव के साथ बंद कमरे में महतुकून बिंदू उपर चार्चा की गई बता दी कि बाबा साहब अम्बेटरी जगी जन्म इस्थली का कारिक्रम तै करने के बास सभास्तल पर के आर राजू बीजू जी और सताशिव यादव अंदरन सिंग दरबार निरिक्शन कर अंतिम तयार्यू की रूप रिखा तै की राहुल गांदी जी 26 नवंबर को शाम 6 बचे महू में प्रवेशकर बाबा सहब अम्बेटकर जन्म इस्थली पर संस्था के सदसु द्वारा स्वागत किया जाएगा ततपर शात अम्बेटकर जी के चन्रों में नमनकर पुष्प अरपिद कर कल भूमे पर अस्थी कलश प समिधान की प्रतिका वाजन किया जाए गां। सभावस्थरसे माल डोत होती हुए सभावस्थर ड्रेम लैंट को संबोदित करेंगे सबा को संबोधित का रात्री विश्राम ही तू देश्रा मैदान पर पहुचेंगे रात्री विश्राम देश्राम मैदान पर होगा देखिए हमारी एक महा पेले से जो यात्रा की तैयारी चल रही है लेकिन यह हम सुपा की साली है कि हमारे अधरनी राहु गांदी जी 26 तारीक को जो सविदान दीवा से उस दिन दाक्टर भीम राव अंबेर कर जी की जहनती पर उनको नमन करते हुए और जो उस तरीके से करते हो रही है उसके लिए भेंगई को लगे बेरजगारी को लेकर और सभी अन्यमुद्दे जो सभी वर्गों के हीतों से जुड़े हुए है उनको लेकर आधरनी राहुल गांदी जी पे 370 किलोमेटर की यात्रा पेदल कर रहे हैं उसमें हमारे 26 तारीक के दिन आधरनी र में वहां पर अंदर जाकर बाबाद साब के करजी की प्रतीमा पर नमन करेंगे और उसके बाद अंदर प्रात्ना होगी और फिर सभास्तल पर आएंगे और सभास्तल पर सबको शंबदित करेंगे और जो तैयारी है वो हमारी पूर्णता तैयारी है सब की जो जवाबदारि और बहुत अच्छी एतियासिक सवा भी होगी और यात्रा भी एतियासिक है कि यहां कितने वजे पोचेंगे और कप जाएंगे कितने गंटे लगवा कि वह उतान सवाचेंगे पूप जाएंगे और अम्मेरकर जी के यहां उसके बाद में 20 मिट का गरकम है हमारे जो प्रातना के बाद हमें वकिल जो विवेक तन्ठा जी के साथ में 50 वकिल मोदे सब रहेंगे वो सविधान की प्रती अधरनी राहुल गांदी जी को भेट करेंगे और उसी समय हमारे दलि उसको वाचन करेंगे और उनकी प्रती बेट करेंगे तो यह करकम यहां अम्मेरकर जी किया उसके बाद में 20 मिट बाद ही सभास्तल्य है